नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uk Education Universe YouTube channel पे। दोस्तों, परीक्षा वाणी संक्षिप्त अवलोकन सीरीज हमारी चल रही है। इस बीच हमारी दो दिन से क्लास नहीं आई थी, अब प्रॉपर हमारी क्लास चलेगी। आ, साथ ही आप सभी लोगों को दीपावली के इस पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं हैं। आ, साथ ही दीपावली के साथ साथ दोस्तों आप लोगों की जो पढ़ाई है उसको भी जारी रखना ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ तक है इस बीच आप लोगों ने देखा होगा जैसे उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल की भी 2000 पदों की जो वैकेंसी है वो निकल गई है और कनिष्ठ सहायक का जो एग्ज़ाम है वो आप लोगों के सर पे देखने को मिल रहा है। बहुत जल्द फॉरेस्ट गार्ड की जो विज्ञप्ति है वो भी हमारी जारी होने वाली है। तो हम लोगों को अभी पढ़ाई को मेंटेन रखना पड़ेगा, जो सिलेबस है उसको कवर करना ज़रूरी हो गया हो गया है, क्योंकि बहुत जल्द आप लोगों के एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोग परीक्षा वाणी सीरीज़ से, यानी कि हमारा जो वन लाइनर सीरीज़ फॉर्मेट में चल रहा है अभी, अगर आप लोगों ने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट से जुड़ सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, आप लोग जाके वहां से भी उनको वॉच कर सकते हैं। हिंदी के लिए दोस्तों हमने एक बहुत अच्छी बुक कवर करी हुई है जो राजपाल सिंह सर की बुक है, जिसमें हमने थ्योरी सेशन और mcq फॉर्मेट पर दोनों ही माध्यम से किताब को ख़त्म कर लिया है, जिनके प्लेलिस्ट के लिंक मैं चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, आप लोग जाके वहाँ से भी उन दोनों ही सीरीज को देख सकते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला क्वेश्चन है और सेशन का दो सौ सैंतीसवां क्वेश्चन है, किस कमिश्नर के समय में कुमाऊं कमिश्नरी में हथियारों को लाइसेंस नीति में लागू की गई? तो दोस्तों ये हमारा जे आर ग्रीक के समय पर हमारे जो लाइसेंस जो हथियारों पर लागू करा गया था, यानी कि अगर आप लोगों से अगर सन पूछा जाता है तो अठारह सौ सतासी से अठारह सौ नवासी के मध्य में आप लोग बताएंगे। कुमाऊं कमिश्नरी हमारी चल रही थी, वन लाइनर फॉर्मेट में हम केवल आपको इतना ही बता पाएंगे। जब हम लोग हिस्ट्री पर आएंगे तो हिस्ट्री पर विशेष हम लोग चर्चा करेंगे उस बारे में। अगर दोस्तों बात करें अगले क्वेश्चन की, तो कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों जो कुमाऊं गवर्नमेंट गार्डन है इसकी जो स्थापना होती है ये उन्नीस सौ नौ ईस्वी में देखने को मिलती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ें तो देखिएगा उन्नीस सौ इक्कीस में फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी का गठन किस कमिश्नर द्वारा किया गया? तो दोस्तों पर्सी विगडम द्वारा जो फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी है इसकी स्थापना करी जाती है। दोस्तों फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी की अगर मैं बात करूं तो उन्नीस सौ इक्कीस में इसका जो कार्य वन हानि से जो संबंधित मामले थे उनमें अपनी रिपोर्ट देना इस कमेटी का कार्य था। उन्नीस सौ छब्बीस में इसने अपनी रिपोर्ट को सौंपा भी था। आप लोग ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट कब पेश करी थी, क्वेश्चन पूछा जाता है तो उन्नीस सौ छब्बीस में इसके द्वारा अपनी रिपोर्ट पेश करी जाती है। साथ ही दोस्तों जो हमारी कुमाऊं ग्रीवेंस कमेटी है उन्नीस सौ इक्कीस में जब ये चालू होती है हमारी, फिर जारी होती है, तो तीन जिलों कमेटी में ये विभाजित किया जाता है। वो जो तीन ज़िले हैं हमारे दोस्तों वो आपके एक तो अल्मोड़ा आता है, दूसरा आपका नैनीताल आता है और तीसरा आपका जो गढ़वाल ज़िला है उसको उस समय सम्मिलित किया जाता है। अगर देखा जाए तो उसी के तर्ज पर the Kumaon revenue police bill जो है वो उन्नीस सौ बत्तीस में उसको भी जारी कर दिया जाता है। और कुमाऊं टेनेंसी एक्ट आप लोगों ने देखा होगा, ज्यूरिडिक्शन एंड प्रोसीजर जो बिल आता है हमारा उन्नीस सौ इकतीस में देखने को मिलता है। तो ये जो अनेक बिलें हैं इन पर भी हम बात करेंगे।
फिर देखिएगा अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल का अंतिम भूमि बंदोबस्त किस कमिश्नर के काल में हुआ था? तो दोस्तों एनसी स्ट्रिप के समय पे कुमाऊं कमिश्नरी का जो अंतिम भूमि बस्त है वो देखने को मिलता है। कुमाऊं कमिश्नरी के एकमात्र भारतीय कमिश्नर कौन थे? दोस्तों इससे पहले वाले वीडियो में के एल मेहता के बारे में हमने डिटेल में चर्चा करी थी। मैंने बताया भी था कि एकमात्र भारतीय ये हमारे जो कुमाऊं कमिश्नर हैं वो देखने को मिले हैं। बाकी के जो तेरह हमारे कुमाऊं कमिश्नर थे उनके बारे में हमने चर्चा करी और जो हमारे के एल मेहता थे उनमें से एकमात्र ये ऐसे थे जो आपके भारतीय कुमाऊं कमिश्नर थे। अगर हमने बात करी थी दोस्तों आज़ादी के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको ये चीज़ें बताई हुई हैं। अगर दोस्तों उसके बाद आज़ादी की बात की अगर बात करें तो के एल मेहता का जो कार्यकाल है उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ अड़तालीस के मध्य में देखने को मिलता है। फिर देखिएगा राज्य का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी होने का गौरव किसे प्राप्त है? तो दोस्तों राज्य का जो पहला स्वतंत्रता सेनानी होने का जो गौरव है वो हमारा कालू मेहरा जी को प्राप्त है। दोस्तों अगर बात करें कालू सिंह मेहरा जी की तो दोस्तों कालू सिंह मेहरा जी का जो जन्म है वो अठारह सौ इकतीस में चंपावत के बिसुंग ग्राम में होता है, जो उत्तराखंड के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के रूप में भी जाने जाते हैं। दोस्तों जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति चल रही थी तो उस दौरान क्रांतिवीर नामक एक गुप्त संगठन इनके द्वारा चलाया गया था और जो कालू सिंह मेहरा जी हैं हमारे, ये गुप्त संगठन चलाने के लिए जो अवध के नवाब हैं, इन्होंने वाजिद जो अली हैं उनको इनको आमंत्रित भी किया था। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है कि किसने गुप्त संगठन चलाने के लिए कालू सिंह मेहरा को आमंत्रित किया था? तो दोस्तों वाजिद अली आप लोग याद रखेंगे, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाजिद अली के द्वारा इनको आमंत्रित किया जाता है और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने एक क्रांतिवीर नामक गुप्त संगठन भी इनके द्वारा चलाया गया था। फिर देखिएगा अल्मोड़ा में राजनीतिक संचेतना बढ़ाने के लिए डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब करी गई थी? तो दोस्तों डिबेटिंग क्लब की जो स्थापना है वो अठारह सौ सत्तर ईस्वी में करी जाती है और डिबेटिंग क्लब के तुरंत ही बाद अल्मोड़ा अखबार का भी प्रकाशन देखने को मिलता है। तो देखिएगा अगला जो क्वेश्चन है हमारा वही बनने वाला है कि राज्य की भाषा कुमाऊनी में प्रथम अखबार अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कब शुरू हुआ? तो दोस्तों ये अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में होता है। इसका जो संपादन है वो बुद्धि वल्लभ पंत जी के द्वारा करा जाता है। इससे पहले जो हमारे एग्जाम हो चुके हैं उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ भी था। अगर आप लोगों ने पिछली बार वाला UTTARAKHANDPOLICECONSTABLE का एग्जाम दिया होगा तो उसमें पूछा गया था कि अल्मोड़ा अखबार का जो प्रकाशन है वो किसके द्वारा करा जाता है। तो दोस्तों बुद्धि वल्लभ पंत जी के द्वारा उसकी शुरुआत यहाँ से देखने को मिलती है अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी से ही। और अठारह सौ सत्तर में आप लोग डिबेटिंग क्लब को याद रखिएगा, ये इससे पहले बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। अगर बात करें दोस्तों कांग्रेस के अधिवेशनों की अगर हम बात करेंगे तो कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियासी में भाग लेने वाले उत्तराखंडी कौन थे? तो दोस्तों कलकत्ता अधिवेशन में हमारे कौन लेते हैं? ज्वालादत्त जोशी जी लेते हैं। उसके बाद दांडी मार्च में भी हमारे भाग लेने वाले व्यक्ति मिलते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड में भी भाग लेने वाले व्यक्ति देखने को मिलते हैं। आगे जिस तरीके से क्वेश्चन आएंगे तो हम उन पर भी जरूर डिस्कस करेंगे। लेकिन अठारह सौ छियासी कलकत्ता अधिवेशन की अगर हम बात करेंगे, अठारह सौ पचासी में कांग्रेस की स्थापना होती है और अठारह सौ छियासी ईस्वी में हमारा जो कलकत्ता अधिवेशन चलता है उसमें उत्तराखंड की तरफ से जो भाग लेने वाले व्यक्ति थे वो हमारे ज्वालादत्त जोशी जी के रूप में जाने जाते हैं। फिर देखिएगा अल्मोड़ा में 1903 में हैप्पी क्लब की स्थापना किसने करी? तो दोस्तों अल्मोड़ा में जो हैप्पी क्लब की स्थापना है वो हमारे गोविंद बल्लभ पंत जी के द्वारा करी जाती है। दोस्तों गोविंद बल्लभ पंत जी का एक अपना बहुत बड़ा योगदान उत्तराखंड के जीवनी में रहा है। दोस्तों पंत जी का जन्म 10 सितंबर, ये आप लोग डेट याद रखिएगा, ये पूछा जाता है, 10 सितंबर अठारह सौ सतासी ईस्वी को ग्राम खूट जनपद अल्मोड़ा में होता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने इन्हें हिमालय पुत्र के नाम से भी विभूषित किया था और उनकी जो प्रतिभा से प्रभावित होकर उन्हें सहपाठी, उन्हें गोविंद वल्लभ महाराष्ट्र भी कहते थे। जो उनके सहपाठी थे उनसे प्रभावित होकर उनको गोविंद वल्लभ महाराष्ट्र के रूप में भी जानते थे। दोस्तों ये हमारे 1946 में उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बनने का गौरव इनके पास प्राप्त था और इस पद पर इन्होंने लगभग उन्नीस सौ चौवन तक ये लग वहाँ पर कार्यरत रहे हैं। 1909 में जब इलाहाबाद से इन्होंने कानून की डिग्री लेने के बाद काशीपुर में वकालत भी करी है और 1914 में काशी जो नागरिक प्रचारणी सभा है उसकी एक शाखा में काशीपुर में प्रेम सभा की इन्होंने स्थापना करी है। तो काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना गोविंद वल्लभ पंत जी के द्वारा कब करी गई क्वेश्चन पूछा जब जाता है तो दोस्तों 1914 आप लोग याद रखेंगे। अगर साथ ही देखा जाए तो दोस्तों काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना तो 1914 में इनके द्वारा करी जाती है और 1916 में कुमाऊं परिषद का जो गठन है उसमें अहम भूमिका इनकी रहती है। और 1923 में जो स्वराज पार्टी के टिकट से नैनीताल जिले से संयुक्त प्रांत की विधान परिषद से एक सदस्य निर्वाचित हो जाते हैं और 1927 में इनको संयुक्त प्रांत की कांग्रेस कमेटी में अध्यक्ष चुना जाता है। अगर नेहरू के प्राणों की रक्षा करने के लिए उन्हें गंभीर शारीरिक चोटें भी इन पर आई थी, जिसलिए इनको हिमालय पुत्र के नाम से नेहरू जी के द्वारा संबोधित करा गया था। 1934 में दोस्तों अखिल भारतीय जो संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष से इनको नियुक्त करा गया था और उत्तर प्रदेश में पहला कांग्रेसी मंत्रिमंडल जब बना था तो वो इन्हीं के समय में बना हुआ था। तो दोस्तों इनका नाम जो है वो उत्तराखंड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण देखने को मिलता है। अगर देखा जाए तो दोस्तों जन 10 जनवरी 1955 को केंद्रीय कैबिनेट में गृह मंत्री के रूप में भी सम्मिलित हुए थे और 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उत्तराखंड से सम्मानित यानी कि जो व्यक्ति हैं भारत रत्न से सम्मानित होने वाले डॉक्टर गोविंद बल्लभ पंत जी को भारत रत्न कब दिया जाता है, इससे पहले क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन आप लोग याद रखेंगे, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है और 7 मार्च उन्नीस सौ इकसठ को पक्षाघात के कारण इनका निधन हो जाता है। तो कहीं ना कहीं गोविंद बल्लभ पंत जी का जो नाम है वो उत्तराखंड की दृष्टि के काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है। अगर दोस्तों बात करें राज्य में वन नीति के बीच के विरोध में व्यापक जन आंदोलन कब चला, तो दोस्तों उत्तराखंड में जो वन नीति के विरोध में व्यापक आंदोलन है अगर उसकी बात करें तो 1911 से 1917 के बीच में देखने को मिलता है।
अगर दोस्तों वन नीति से रिलेटेड अगर कुछ टॉपिक पे बात करी जाए तो भारतीय जो वन नीति है वो कब की है? तो अठारह सौ अठहत्तर की भारतीय वन नीति ये पारित करी गई थी। वहीं अठारह सौ इकसठ में हेनरी रैमजे ने सर्वप्रथम वन बंदोबस्त कराया था, जिसको संरक्षण के लिए जो नियम है वो भी बनाए गए थे। अठारह सौ तिरानवे में जो सभी बेनाम भूमि है उसको संरक्षित वन घोषित कर दिया गया था और अठारह सौ उनासी में नैनीताल के जो वन है उनको सुरक्षित वन घोषित किया गया था। उन्नीस सौ दो में दोस्तों अधिसूचना द्वारा भीमताल, नौकुचिया ताल, सात ताल आदि में बिना लाइसेंस के जो मछली मारना है या फिर मछली पकड़ना है उसको अवैध घोषित किया गया था। वहीं अगर अठारह सौ नब्बे की बात करें तो दोस्तों चीड़ के जो वृक्ष हैं उनसे लीसा टिपान का जो कार्य है वो शुरू कर दिया गया था और स्टेपी व नेल्सन ने उन्नीस सौ ग्यारह से लेकर उन्नीस सौ सत्रह तक एक वन बंदोबस्त करा था। जो जन व्यापक आंदोलन था उसी समय की बात कर रहा है। तो उस समय नेल्सन और स्टेपी ने एक वन बंदोबस्त भी उस समय देखने को मिलता है और उन्नीस सौ इक्कीस में सोमेश्वर की दुर्गा देवी को वनों में आग लगाने के जुर्म में एक माह की सजा भी दी जाती है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। और वहीं बात करें तो मोहन सिंह मेहता कुमाऊं की सर्वप्रथम गिरफ्तारी मार्च धारा एक सौ सात के तहत उनको होती है और अठारह सौ उनसत्तर में ब्रिटिश गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना करी जाती है। अठारह सौ अड़सठ में अगर कुमाऊं की बात करेंगे, गढ़वाल की अगर बात करें तो दोस्तों अठारह सौ उनसत्तर में गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना करी जाती है और गढ़वाल में वनों को चार भागों में बांटा गया था। एक तो हमारा क्या था, पाटली दून, दूसरा हमारा चंडी के वन, तीसरा कोटरी और या फिर उदयपुर के वन के रूप में उनको हमारा जाना जाता था। तो दोस्तों वन अधिकारी नेल्सन ने वन भूमि को एबीसी वर्ग में उस समय के लिए बांटा हुआ था और उन्नीस सौ चौदह को गढ़वाल के जो वनों हैं उस पर दो भागों में उनको बांटा गया, एक तो दक्षिणी वन और उन्नीस सौ चौबीस में दोनों को डिवीजनों को एक कर दिया गया। एक तो उत्तरी वन और एक दक्षिणी वन था और इन दोनों ही डिवीजनों को उन्नीस सौ चौबीस में एक कर दिया जाता है। उन्नीस सौ सोलह में दोस्तों ओस्टमार्टन ने उत्तरी गढ़वाल को, भोला ने दक्षिणी गढ़वाल को पंचवर्षीय योजना उसमें चलाई जाती है और उन्नीस सौ सोलह में वन समस्याओं के निराकरण के लिए कुमाऊं संघ की स्थापना की जाती है। इसके सचिव गोविंद वल्लभ पंत जी को ही हमारा बनाया जाता है। तो कहीं ना कहीं जो हमारी वन नीति है इससे संबंधित जो पूरा उत्तराखंड में हमारा वन अधिनियम चल रहा था उससे संबंधित हमने लगभग डिस्कस इसमें कर लिया है। फिर देखिएगा अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों अल्मोड़ा कांग्रेस की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ हमारे बारह में होती है। वहीं अगर बात करेंगे अगले क्वेश्चन की तो राज्य में होम रूल लीग की स्थापना कब होती है? तो दोस्तों देश में अगर बात करेंगे तो उन्नीस सौ सोलह में हमारी होम रूल लीग की स्थापना देखने को मिलती है। लेकिन अगर उत्तराखंड की अगर बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ होम रूल लीग की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ चौदह में देखने को मिलता है। फिर देखिएगा गांधी जी ने किस वर्ष देहरादून की यात्रा की थी? तो दोस्तों गांधी जी के द्वारा उन्नीस सौ सोलह में देहरादून की यात्रा करी जाती है। अच्छा, गांधी जी का नैनीताल यात्रा वर्णन एवं गांधी जी का बागेश्वर यात्रा वर्णन जो है जब हम डिस्कस करेंगे डिटेल वाइज तो उस पर हम डिस्कस करेंगे। अभी के लिए केवल आप लोग इतना याद रखिएगा कि गांधी जी के द्वारा देहरादून की जो यात्रा है वो उन्नीस सौ सोलह में हमारी करी जाती है। कुमाऊं परिषद का जो गठन है तो दोस्तों कुमाऊं परिषद का गठन करने में जो हमारे गोविंद बल्लभ पंत जी हैं, इनका भी एक मुख्य योगदान देखने को मिलता है। 1916 में कुमाऊं परिषद की गठन होती है। कुमाऊं संघ की बात करें फिर कुमाऊं परिषद की बात करें, दोनों का ही जो गठन है वो आपका 1916 में देखने को मिलता है। अच्छा दोस्तों, 30 सितंबर 1916 को नैनीताल के जो मझेड़ा है यहाँ पर कुमाऊं परिषद का जो गठन है वो देखने को मिलता है और जो कुमाऊं परिषद के संस्थापक है वो हमारे एन डी छिपाल के रूप में देखने को मिलते हैं। तो एन डी छिपाल के द्वारा कुमाऊं परिषद की स्थापना करी जाती है और कुमाऊं परिषद का जो पहला अधिवेशन है वो आपका सितंबर 1917 ईस्वी को चलता है, जो आपका अल्मोड़ा जनपद में पहला जो अधिवेशन है कुमाऊं परिषद का वो देखने को मिलता है, जिसकी अध्यक्षता जय दत्त जोशी जी करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में इससे पहले पूछा गया है। दूसरा जो अधिवेशन है वो आपका 24 से 25 सितंबर 1918 को हल्द्वानी में करा जाता है। इसकी जो अध्यक्षता है वो आपके तारादत्त गैरोला जी करते हैं। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है। तीसरा जो अधिवेशन है ये काफ़ी बार पूछा, मोस्टली टाइम पूछा जाने वाला ये क्वेश्चन है कि कुमाऊं परिषद का जो तीसरा अधिवेशन है वो कहाँ पर होता है और किसके किसकी अध्यक्षता में किया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो दोस्तों सितंबर 1919 में ये हमारा होता है। कोटद्वार में जो तीसरा अधिवेशन है कुमाऊं परिषद का, इसको संपूर्ण किया जाता है और बद्रीदत्त जो जोशी जी हैं हमारे, बद्रीदत्त जोशी जी के नेतृत्व में कुमाऊं परिषद का जो तीसरा अधिवेशन है उसको संपूर्ण किया जाता है। फिर अगर चौथे अधिवेशन की बात करें तो दोस्तों सितंबर 1920 को काशीपुर में चौथा अधिवेशन होता है कुमाऊं परिषद का और इसकी जो अध्यक्षता है वो हरगोविंद पंत जी करते हैं। पांचवां अधिवेशन की अगर बात करें तो दोस्तों सितंबर 1923 में टनकपुर में हमारा कुमाऊं परिषद का पांचवां अधिवेशन होता है और इसकी जो अध्यक्षता है वो बद्रीदत्त पांडे जी करते हैं। सितंबर 1923 में हमारा ये बताया जाता है। अगर छठे अधिवेशन की बात करें तो दोस्तों सितंबर 1926 ईस्वी में हमारा होता है। रानीखेत के समीप इसको अल्मोड़ा जनपद में जो कांग्रेस का सॉरी जो कुमाऊं परिषद का हमारा छठा अधिवेशन है वो देखने को मिलता है और इसकी जो अध्यक्षता है वो मुकंदी लाल जी के द्वारा देखने को मिलती है। तो कुमाऊं परिषद के जो छः अधिवेशन है ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण देखने को मिलते हैं। फिर देखिएगा कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय कब हुआ, तो दोस्तों जो कुमाऊं परिषद है इसका कांग्रेस में जो विलय है वो आपका 1926 में होता है। अच्छा, अल्मोड़ा कांग्रेस की जो स्थापना है वो 1912 में होती है और अल्मोड़ा कांग्रेस का या फिर कुमाऊं परिषद में कांग्रेस का जो विलय है वो कब होता है, तो दोस्तों ये 1926 में देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जामों में ये क्वेश्चन पहले से भी बनता हुआ आ रहा है और आने वाले एग्जामों में आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। तो दोस्तों आज का जो सेशन था वो हमारा यहीं पर कंप्लीट होता है और डिस्कस किया हमने लगभग फिर से 5 से 10 क्वेश्चनों पर और डिटेल वाइज हम चलने का डेली प्रयास कर रहे हैं। बहुत जल्द वन लाइनर फॉर्मेट में हम लोग परीक्षा वाणी को ख़त्म करेंगे और उसके बाद थ्योरी सेशन को स्टार्ट करेंगे। थ्योरी सेशन के साथ साथ में हम लोग mcqs फॉर्मेट जितने भी हमारे बनते हैं चैप्टरों से संबंधित, उन सभी चैप्टरों के mcqs फॉर्मेट पर भी डिस्कस करेंगे, डिटेल वाइज उन पर भी डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। यदि दोस्तों अगर आप लोगों को ये सीरीज पसंद आ रही हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, बाकी लाइक करें, कमेंट करें और बने रहिएगा Uk Education Universe YouTube channel के साथ। धन्यवाद।